नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, pregnancy के दौरान सफ़ेद पानी आना, जिसे हम वाइट डिस्चार्ज कहते हैं, एक्चुअली में ये क्यों आता है और इससे बच्चे को क्या नुकसान पहुंच सकता है? सफ़ेद पानी pregnancy के दौरान आपने महसूस किया होगा कि जब आप pregnancy कंसीव करती हैं तो काफ़ी पतला आता है, लेकिन महीने दर महीने जब आप pregnancy के आगे के महीनों में पहुँच जाती हैं तब ये गाढ़ा होता चला जाता है। सफ़ेद डिस्चार्ज से आपको क्या फ़ायदा होगा और क्या नुकसान होगा, और यदि सफ़ेद डिस्चार्ज ज़्यादा आता है तो आपको किस तरह से कौन से सावधानी रखनी है, ये आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। इसलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकता है, इसलिए पूरा जरूर वीडियो को देखें। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि चैनल पर न्यू है तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोज़ को देखने के लिए। देखिए दोस्तों, होता ये है कि pregnancy के दौरान वाइट डिस्चार्ज, जिसे हम सफ़ेद पानी कहते हैं, ये एक तरह का हार्मोनल परिवर्तन होता है। शरीर के अंदर हार्मोन्स एस्ट्रोजन नाम का बढ़ जाने की वजह से ये वाइट डिस्चार्ज आपको निकलने लगता है। लेकिन एक इस वाइट डिस्चार्ज का एक बहुत महत्वपूर्ण काम होता है, कार्य होता है कि ये आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन से बचाता है, यानी कि गर्भ के अंदर बच्चा सुरक्षित रहे इसके लिए ये वाइट डिस्चार्ज किसी भी बैक्टीरिया को आपके गर्भाशय के अंदर जाने नहीं देता है। साथ ही साथ फ्रेंड्स, ये आपके वजाइना के पीएच लेवल को बैलेंस करता है और वजाइना को सुरक्षित रखने का काम भी ये डिस्चार्ज आपका करता है। तो डिस्चार्ज pregnancy में आना बहुत नॉर्मल और कॉमन प्रॉब्लम होती है, लेकिन फ्रेंड्स अगर आपको वाइट डिस्चार्ज काफ़ी ज़्यादा आता है तो फिर ये गंभीर बात भी हो सकती है। एक और चीज़ का ध्यान रखिए कि वाइट डिस्चार्ज जब आपको एबनॉर्मल दिखाई देने लगे, यानी कि इसका एक कलर होता है क्रीम कलर का या सफ़ेद रंग का, इसके अलावा अगर वाइट डिस्चार्ज आपको ग्रीन कलर का दिखाई दे, पीले रंग का दिखाई दे, यानी येलो इस तरह का दिखाई दे, क्रीम बहुत ज़्यादा डार्क क्रीम हो जाए, या फिर फ्रेंड्स आपको ब्राउन कलर का दिखाई देने लगे। एक बार दोस्तों इस पानी की तरह जो डिस्चार्ज आपके शरीर से बाहर आता है उसमें आपको ब्लड के स्पॉटिंग्स भी दिखाई दे सकती है, तो ये एबनॉर्मल होता है। अगर इसमें बदबू आ रही है, आपको बहुत ज़्यादा इचिंग हो रही है, तो ये बिल्कुल एबनॉर्मल है, इन्फेक्शन का संकेत होता है, तो जल्दी से जल्दी आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। दूसरी बात का ध्यान रखिए कि जब डिस्चार्ज आपको इस तरह से निकलता है तब आपको किसी भी प्रकार का टेम्पो वगैरह का यूज़ नहीं करना है, कभी भी अनप्रोटेक्टेड रिलेशनशिप में नहीं रहना है, हाइजीन अच्छे से मेंटेन करना है, कॉटन पैंटी पहनना है। साथ ही साथ फ्रेंड्स आपको प्रोबायोटिक फूड्स खाना है, जैसे कि आप डेली एक कटोरी कर्ड यानी दही का इस्तेमाल करिए, छाछ का इस्तेमाल करिए। इसमें बहुत ही अच्छी प्रोबायोटिक्स होती हैं जो आपके रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाती हैं और जो बैक्टीरिया आपके शरीर में हार्मफुल है उसको भी ख़त्म करती हैं। दूसरी बात का ध्यान रखिए कि ये इन्फेक्शन को भी कम करती हैं, तो आपकी फूड और डाइट बहुत इंपॉर्टेंट होती है आपके शरीर को हेल्दी रखने के लिए। और रिलेशन बनाने के बाद हाइजीन मेंटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि अपने निचले अंगों को साफ रखिए, पैंटी वगैरह कॉटन वेयर करिए। फ्रेंड्स, कभी भी बहुत ज़्यादा वक्त तक यानी कि पैंटी वगैरह गीली गीली सी लग रही है तो आप पैंटी लाइनर का इस्तेमाल करिए और आप जब भी वॉशरूम जाएं तो आप अपने निचले अंगों को धोएं साफ़ सुथरे पानी से, तो ये इन्फेक्शन नहीं फैलेगा। डिस्चार्ज बहुत कॉमन होता है, इससे बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं होती है दोस्तों, तो चिंता और परेशान ना हो। बस किसी भी प्रकार का एबनॉर्मल डिस्चार्ज दिखाई दे, जैसा कि लक्षण मैंने आपको बताया, तो फिर अपने डॉक्टर से तुरंत ही परामर्श लीजिए। तो I really hope कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। अगर इस वीडियो से रिलेटेड फ्रेंड्स आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और एक लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.